नमस्कार। आज के इस वीडियो में मैं डॉक्टर Anshu Yadav आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ और आज हम चर्चा के लिए Savita Singh की कविता मैं kiski aurat hun चर्चा के लिए लेकर आए हैं। Savita Singh एक समकालीन रचनाकार हैं और वो एक सक्रिय रचनाकार के रूप में, एक संवेदनशील रचनाकार के रूप में अपनी पहचान बनाती हैं। वर्तमान समय में भी विभिन्न विधाओं में उनका लेखन कार्य जारी है। वो विभिन्न विधाओं में स्त्री के जीवन की त्रासदी को, उसके जीवन के दुख को, व्यथा को, दर्द को अभिव्यक्त कर रही हैं। उनकी रचनाएँ समकालीन संदर्भों में महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं और समकालीन प्रश्नों की अभिव्यक्ति उनकी रचनाओं में बखूबी हुई है। मैं kiski aurat hun, यह कविता भी समकालीन संदर्भों में विशेष महत्व रखती हुई स्त्री विमर्श की एक महत्वपूर्ण कविता है, जिसमें स्त्री के दर्द, उसकी नियति, उसका संघर्ष, उसकी व्यथा को अभिव्यक्त करते हुए स्त्री की दृढ़ता, उसकी जीवन जीने की इच्छा, जिजीविषा और ललक को अभिव्यक्त करती है। यह कविता कई मायनों में बहुत महत्वपूर्ण है। यह परंपरावादी सोच और नज़रिए को भी सामने लाती है और आधुनिक समाज में अपनी पहचान बनाती, संघर्ष करती, अपने अस्तित्व के लिए लगातार सक्रिय प्रयास करती स्त्री की छवि को भी उद्घाटित करती है। और अपने संघर्ष में स्त्री ने कैसे अपनी पहचान बनाई है और लगातार वह घर और बाहर की जिम्मेदारियों को उठाते हुए, अपने दायित्वों को पूर्ण प्रतिबद्धता के साथ निभाते हुए भी विभिन्न मोर्चों पर, विभिन्न स्तरों पर वह कैसे प्रयास कर रही है और जीवन के संघर्ष में वह कैसे अपनी प्रतिभा को भी, अपनी योग्यता को भी, अपनी क्षमताओं और अपनी समर्थता को भी सबके सामने लेकर आ रही है, सबके सम्मुख प्रस्तुत कर रही है और अपने अस्तित्व के संघर्ष में वो विजयी होने के वरदान को लेकर आगे बढ़ रही है। इस दृष्टि से देखा जाए तो Savita Singh समकालीन प्रश्नों को तो उठाती ही हैं, साथ ही उन प्रश्नों से टकराते हुए, उनसे संघर्ष करते हुए स्त्री किस तरह से अपने संघर्ष में विजयी हो रही है, यह वो पूरी दृढ़ता के साथ अपनी कविताओं में अभिव्यक्त करती हैं। यहाँ इस कविता में भी मैं।